हेलो एवरीवन, आज है 12 फरवरी और आज इस वीडियो में हम एक ऐसे बेहतरीन स्टॉक के बारे में बात करने जा रहे हैं जो आपको आने वाले दिनों में अगर आप उसको एक साल होल्ड करके रखोगे तो डेफिनेटली आपको बढ़िया रिटर्न देने का पूरा का पूरा पोटेंशियल रखता है। और हाल फिलहाल में उसके नतीजे भी आए हैं और काफ़ी अच्छे नतीजे हैं। तो चलिए देखते हैं। तो नाम है Marico लिमिटेड। Marico लिमिटेड इसका नाम है। अभी थ्री फिफ्टी एट रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है। आज हालांकि चार रुपए की गिरावट इसमें देखने को मिली है। और इस वीडियो में हम जो इसके नतीजे आए हैं उसके बारे में बात करेंगे और आने वाले दिनों में इसके इसके शेयर्स में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं और कितना टारगेट प्राइस है उसके बारे में भी हम यहाँ पर बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अगर पिछले एक हफ्ते का मैं इसका डेटा निकालूं Marico का, तो देखिए दो परसेंट की गिरावट है, थ्री फिफ्टी सेवन रुपीज़ का लो है और थ्री सिक्सटी एट रुपीज़ का हाई है। पिछले एक महीने की बात करूं तो छः परसेंट की गिरावट है, थ्री एट्टी टू का लो है, सॉरी हाई है और थ्री फिफ्टी सेवन का लो है। पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो देखिए पंद्रह परसेंट के आसपास की तेजी इसमें देखने को मिली है, पंद्रह परसेंट के आसपास का ग्रोथ है इसमें। टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ का लो बना है और थ्री नाइन्टी फोर का हाई इसने बनाया था। पिछले तीन साल की अगर हम बात करें तो तीन साल में फिफ्टी सिक्स परसेंट का ग्रोथ है, टू ट्वेंटी वन रुपीज़ का लो है और थ्री नाइन्टी फोर का हाई। पिछले दस साल की अगर हम बात करें तो दस साल में Marico में ऑलमोस्ट एक हज़ार परसेंट का ग्रोथ है। ट्वेंटी एट रुपीज़ का लो बना है और थ्री नाइन्टी फोर का हाई है। अब बात की जाए तो देखिए लार्ज कैप स्टॉक है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है और अगर एनएससी में भी अब देखने जाए तो तकरीबन ट्वेल्व लैक्स के अराउंड का इसका वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है। और जो बढ़िया चीज़ है वो इसका क्वार्टरली रिजल्ट है, दिसंबर का रिजल्ट आ चुका है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है इसका। अगर हम यहाँ पर बात करें नेट सेल की, तो जो नेट सेल दिसंबर 2017 में एक हज़ार छह सौ चौबीस करोड़ था, वो सितंबर 2018 में इंक्रीज होकर एक हज़ार आठ सौ छत्तीस करोड़ का रहा और दिसंबर 2018 में अगेन इंक्रीज होकर एक हज़ार आठ सौ साठ करोड़, मतलब वन पॉइंट थर्टी वन परसेंट का ग्रोथ है यहाँ पर। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 18 परसेंट का ग्रोथ है। नेट प्रॉफिट में आप देखिए 15 परसेंट का ग्रोथ है। जो नेट प्रॉफिट दिसंबर 2017 में 220 करोड़ का था, वो सितंबर 2018 में थोड़ा सा गिरा, 214 करोड़ के आसपास का रहा, लेकिन दिसंबर 2018 में 250 करोड़ के आसपास का रहा, मतलब 15 परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ है इसमें। और देखिए प्रॉफिट मार्जिन में भी ग्रोथ देखने को मिला है। जो प्रॉफिट मार्जिन 16.01 था सितंबर 2018 में, वो दिसंबर 2018 में 18.75 देखने को मिल रहा है। अब बात करेंगे शेयर होल्डिंग की, तो देखिए प्रमोटर्स के पास 59.57% की होल्डिंग है, एफआईएस के पास 26.44% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास 4.47 की होल्डिंग है। अब यहाँ पर आप देखिए कि एफआईएस और म्यूचुअल फंड दोनों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है यहाँ पर। अब इंश्योरेंस कंपनी की हम बात करें तो 1.13% की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास है और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास 7.83% की होल्डिंग है। अब देखिए प्रमोटर्स के द्वारा एक भी शेयर यहाँ पर गिरवी नहीं है, ये अच्छी बात है। 27 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने अपना पैसा लगाया है, 574 एफआईएस भी इसमें इन्वेस्टेड है। अब बात की जाए डिविडेंड की तो 275% का डिविडेंड पे कर रहा है ये फेब 2019 में। अब देखो अभी इसमें डिलीवरी आ, आ, आपको देखने को मिलेगी डिविडेंड का। अब Marico में जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बात की जाए तो मनी कंट्रोल यूजर के अकॉर्डिंग 15% बाइंग रिकमेंडेशन, 15% सेलिंग है, जबकि 70% लोग कह रहे हैं कि होल्ड कर लो, अगर गिरावट आ रही है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। और अगर इसके पी की बात करें देखिए 51.30 का पी है, इंडस्ट्री पी 17.18 का है, बुक वैल्यू है 19.80 की book value, price to book value 18.01 है, ईपीएस आप देखिए यहाँ पर तो 6.95 का ईपीएस है। और अगर यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो अगर सबसे पहले हम यहाँ पे इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट की अगर हम बात करें देखिए तो कर्जा इनके ऊपर ना के बराबर 122 करोड़ का कर्जा है, जो बिल्कुल भी निग्लेक्ट किया जा सके उतना कर्जा है ये। टोटल असेट्स की अगर हम बात करें तो देखिए टोटल असेट्स 3163 करोड़ के टोटल असेट्स है इनके पास। म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड भी बहुत सारे इन्वेस्टेड है, ICICI, Franklin India, Aditya Birla, Franklin India, देखिए काफ़ी बड़ी क्वांटिटीज में म्यूचुअल फंड्स इन लोगों ने खरीदे हुए हैं, तो बेहतर है। और अगर न्यूज़ अगर देखे जाए तो देखिए यहाँ पर अगर आप चाहे नवंबर देख लो, 5 नवंबर देख लो, 15 नवंबर देख लो, 30 नवंबर देख लो, 7 दिसंबर के टारगेट्स देख लो, तो सबने इसके टारगेट्स बहुत ही अच्छे दिए हुए थे। और मुझे लगता है कि जो आ, लेकिन मेरा ये मानना है कि हाल फिलहाल अगर सबसे पहले मैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए बेटर है कि मैं यहाँ पर आ, एक महीने का चार्ट ओपन कर लूँ। तो प्राइस चार्ट आप देखिए एक महीने से लगातार नीचे की तरफ है, नीचे की तरफ इसका प्राइस चार्ट लगातार एक, एक तो मैं ये कहूँगा कि अभी भी एक दो हफ्ते तक इसके प्राइस आपको नीचे जाते हुए दिख सकते हैं। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको होल्ड करेंगे तो डेफिनेटली इसी एक साल के अंदर इसके शेयर चार सौ रुपये क्रॉस कर सकते हैं या कर जाएंगे। तो मेरे हिसाब से अगर आपने पहले से अगर इन्वेस्ट किया है तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, स्टॉक बहुत ही बढ़िया है, आपको अच्छा रिटर्न देगा, तो होल्ड करके रखें। और अगर आपने बाइंग नहीं की है तो मैं ये कहूँगा कि एक दो दिन वेट कीजिए, उसके बाद आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए और एक साथ पैसा मत लगाइए, छोटी छोटी क्वांटिटीज़ में पैसा लगाइए। अगर आपको सौ शेयर खरीदने हो तो पाँच पाँच की छोटी छोटी क्वांटिटी खरीदो। देखो, क्योंकि जब तक ये नीचे गिर रहा है, जब जब गिरे तब तब छोटी छोटी क्वांटिटीज़ में आप खरीदो और इसको कम से कम आप छः या सात या आठ महीने तक होल्ड करके रखो। डेफिनेटली आपको इसका प्राइस चार सौ से ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you.